नमस्कार, आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम वैदिक गुरु में। दर्शकों, ज्योतिष संभावनाओं का वो अनंत आकाश है जिसके माध्यम से हम अपने जीवन को सजा सकते हैं, संवार सकते हैं, यानी वो सितारे हमारे पास होते हैं जिनसे हम अपने जीवन को सजा सकते हैं। कैसे, ये हम आपको लगातार इस कार्यक्रम के माध्यम से बता रहे हैं। आज हम बात करेंगे tarot card reader Gayatri ji से, जो हमें बताएंगी कि कैसे tarot कार्ड हमारे जीवन को आसान, सुगम और सरल बना सकते हैं। स्वागत करते हैं गायत्री जी का स्टूडियो में। गायत्री जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है, नमस्कार।
नमस्कार।
गायत्री जी, बहुत सारी समस्याएं हर इंसान के जीवन में होती हैं, चाहे वो राजा हो, रंक हो, मध्यम वर्गीय हो, सभी ना सभी हैं वो किसी ना किसी समस्या से ग्रसित होते हैं।
जी। जी। जी, जी।
लेकिन कैसे इन समस्याओं का समाधान tarot कार्ड करेगा, इस विषय पर हम आपसे चर्चा करेंगे।
जी।
सबसे पहले मैं जानना चाहूँगी कि tarot कार्ड के बारे में आपकी रुचि कैसे बढ़ी, उसकी ओर आपका झुकाव कैसे हुआ?
जी, बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा आपने।
जी।
tarot कार्ड ये मुझे काफ़ी टाइम से अट्रैक्ट करते थे। क्या होता था कि जब भी हम कहीं मॉल में जाते थे या कहीं ऐसी स्पे जाते थे जहाँ tarot डेक, जो tarot रीडर होते हैं वो अपना डेक वगैरह बिछा के बैठे होते थे। पहले तो वहाँ का माहौल देख के बड़ी पॉजिटिविटी लगती थी, बड़ा अच्छा लगता था मेरे को। मुझे तब मैं हैरान होती थी, हमने जो क्वेश्चन पूछा है तो वो आंसर इतनी आसानी से कैसे दे दे देते हैं। फिगर हमारे सामने होती थी, हम उन फिगर को पहचान नहीं पाते थे। हमारा वो पास्ट भी बता देते थे, फ्यूचर भी, किससे घर में झगड़ा हुआ है, आपकी अब प्रॉब्लम क्या है, आपके हेल्थ इशू क्या है, आपके कैरियर में क्या प्रॉब्लम आ रही है। मैंने एक नहीं कई बार रीडिंग करवाई उनसे। तो मन में बहुत जिज्ञासा रहती थी कि इसको कैसे देखा करूं। फिर मैंने यूट्यूब देखा, अपना गूगल सर्च की, हार के मैंने tarot जो राइडर डेक है इसको ख़रीदा। ख़रीद के तो धीरे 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 मैंने इस पर सर्च मारना स्टार्ट किया, करना स्टार्ट किया, इनसे मेरी बॉन्डिंग स्टार्ट हो गई। तो ये मुझे बड़ा अच्छा लगने लगे, ऐसे लगने लगे जैसे ये मेरे फैमिली के मेंबर हैं। तो मैं इसमें अधिक गहराई तक जानने के लिए तो मैंने ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट में एडमिशन लिया। वहाँ इससे बाकायदा पूरे जैसे जो इनका टीचर कोर्स था पूरा मैंने अटेंड किया। उसके बाद मैंने इसको जैसे ही अपनी लाइफ में लेके आई तो मेरे लाइफ में बड़ा ही मिरेकल हुआ। इसीलिए मैं गॉड का शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने मुझे इस लाइन में भेजा, मुझे इस काबिल बनाया कि मैं इस साइंस को अपनी लाइफ में लेके आई, जिसके कारण मैं लोगों की काफ़ी हद तक हीलिंग करती हूँ। उनको काफ़ी संतोष मिलता है, जो उनकी समस्याएं हैं उनका समाधान हो जाता है।
जी गायत्री जी, आपने बता दिया कि कैसे आपका झुकाव हुआ और कहते हैं कि कोई भी कदम होता है ईश्वर बिना बात के नहीं उठाता, कहीं ना कहीं जो चीज़ होती है वो किसी कारण से ही होती है, बिना ईश्वर की मर्जी के कोई पत्ता नहीं हिलता और उसका कोई कारण अवश्य होता है।
जी। जी। जी, जी। जी, जी, जी। राइट, राइट, राइट।
अब मैं जानना चाहूँगी कि tarot कार्ड का इतिहास या ओरिजिन क्या है?
जी, tarot card एक्चुअली ये कुछ लोग कहते हैं फिफ्टीन में आए, कुछ कहते हैं सिक्सटीन में आए। एक, पहले क्या होता था, जब भी युद्ध होता था तो एक ये कार्ड के ऊपर एक फिगर सी होती थी, उससे ये अंदाज़ा लगाते थे कि जो पुराने राजा महाराजा हैं कि ये युद्ध जीतेंगे या नहीं जीतेंगे। तो केवल युद्ध तक ही ये सीमित थे। उसके बाद फ्रांस का जो किंग था सिक्सटीन शताब्दी में, सोलहवीं शताब्दी में जब वो आया, उसने इस कार्ड के ऊपर थोड़ा वर्क किया और जैसे दिनचर्या के बारे में, हर चीज़ के बारे में करने लगे। उसके बाद हमारी एक डॉक्टर पोमिला हैं, उन्होंने इस कार्ड को फिगर दी, हर कार्ड के ऊपर फिगर दी कि इस फिगर का ये मीनिंग आएगा। धीरे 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 ये यूरोप कंट्री से होता हुआ, फ्रांस से होता हुआ ये इंडिया में आया। लोग इन्हें पहले अपनी डे टू डे लाइफ में देखते थे, फिर अपने अपने कैरियर के बारे में देखने लगे, तो धीरे धीरे ये इंडिया में भी पूरा पॉपुलर हो गया। ये एक ऐसी टेक्निक है जिससे आप चाहे आपको आपका डेट ऑफ बर्थ पता है या नहीं पता, आपके पास एक नाम फिगर है, आपके पास नेम है, आप उससे के अकॉर्डिंग भी इससे सब कुछ जान सकते हैं। अगर आपके साथ इसकी बॉन्डिंग अच्छी हो गई तो आप मानोगे नहीं, ये इतनी प्रेडिक्शन बढ़िया करते हैं, आप हैरान हो जाओगे कि ये प्रेडिक्शन आती कहाँ से है।
जी, प्रिडिक्शन 100% सही होती है, ये आपकी बातों से पता चल रहा है। आगे भी अभी बहुत सारे हमारे पास मेल आए हुए हैं, वो जानेंगे हम कि कैसे कैसे समस्याओं का निदान होता है।
जी। जी। जी।
अ, लेकिन उससे पहले मैं ये जानना चाहूँगी कि जो डेक होता है कार्ड का, ये कई प्रकार होते हैं, क्योंकि मैंने सुना है किसी में 28 कार्ड्स होते हैं, किसी में 78 होते हैं।
जी। जी। हम्म।
क्या रीज़न होता है, इतनी वैरायटी कैसे होती है?
जी। जी, मेन रीडिंग जो है ये राइडर वेट डेक से होती है, ठीक है।
जी।
इसमें सेवेंटी एट कार्ड होते हैं।
हम्म, हम्म।
इसमें जो वन से लेके ट्वेंटी टू तक मेजर आरकाना के कार्ड होते हैं और जो फिफ्टी सिक्स कार्ड हैं वो माइनर अरकाना के कार्ड होते हैं।
हम्म, हम्म।
जो मेजर अरकाना है ये हमें लॉन्ग टर्म के बारे में बताते हैं कि आपके एक साल में, दो साल में जितना भी आपकी प्रेडिक्शन आपका काम होगा या नहीं होगा। जो माइनर अरकाना के कार्ड हैं ये हमारी डे टू डे लाइफ, हफ्ते, महीने, वीक्स कह लो, मंथली कह लो, ये दिनों के बारे में बताते हैं। इवन आप डेली के लाइफ में भी इसको देखना चाहो तो अपना मॉर्निंग में अपना डेक खोलो, देखो कि आज हमारा आफ्टरनून कैसे जाएगा, नाइट कैसे जाएगी, उसके बारे में ये एक्यूरेट प्रेडिक्शन देते हैं।
जी, डे टू डे का बताया आपने गायत्री जी कि हम देख सकते हैं कि कैसा दिन जाने वाला है।
जी। जी। जी।
जिज्ञासा होती है, खास करके जो नौकरी पेशा होते हैं उनको तो पता है कि अ, हमें 7 घंटे देने हैं, 8 घंटे देने हैं, लेकिन जो व्यवसाय होता है, बिजनेस होता है, उसमें ज़रूर ये देखना पड़ता है कि लॉस होगा या फाइनेंशियल गेन होगा, तो वो हम day to day in tarot card से जान सकते हैं, है ना?
जी। जी। इस इनसे जानने का फ़ायदा एक ये होता है कि जैसे अब आपने देख लिया कि बिज़नेस में आपको आज लॉस होने वाला है या आपको वो करने फ़ायदा होने वाला है। अगर आपको लॉस होने वाला है तो आप इसमें से रेमेडी का कार्ड निकालेंगे।
हम्म।
अगर फॉर एग्जांपल बारिश हो रही है बाहर, ठीक है, बारिश ने तो होना ही होना है, जो आपको लॉस है वो होना ही होना है।
हम्म, हम्म।
ये नहीं भी हम उसको क्या कहते हैं कहेंगे कि लॉस ख़त्म हो जाएगा, वो तो होगा ही होगा लॉस। लेकिन ये है कि इसको कार्ड प्रिडिक्शन करने के बाद आप जो रेमेडी करेंगे वो कुछ हद तक कम हो जाएगा आपका लॉस। मतलब कि जब, जैसे आप, आप बारिश में जा रहे हैं तो वह पूरा भीगने के बजाय अगर छाता लेते हैं तो काफ़ी हद तक आप प्रोटेक्ट हो जाते हैं। अगर इसी तरह अगर आप अपने देखें कि आज तो मुझे बिजनेस में लॉस होने वाला है, हम तो रेमेडी करेंगे, कुछ करेंगे, तो अपनी जो परेशानी है लाइफ में आने वाली, जो बिजनेस में है, उसको कुछ काफ़ी हद तक इसको कम कर लेते हैं।
जी, अगर हम बात करें वैदिक ज्योतिष के माध्यम से अ, लोगों की समस्याओं के समाधान की और tarot कार्ड से, तो क्या कनेक्शन होता है?
जी।
क्योंकि मैंने देखा है जो प्रेडिक्शंस होते हैं tarot कार्ड के, वो भी कहीं ना कहीं अ, कोई ग्रह उनको गवर्न कर रहा होता है। जैसे आपको वीनस का देना है तो उपाय हम कुछ जैसे अ, सुनते हैं कि लोगों को बताया गया कि अगर आपको शुक्र का उपाय करना है तो सफ़ेद चीज़ का दान करना होगा। तो ये क्या कॉम्बिनेशन है, क्योंकि ये यूरोप की विधा है और वैदिक ज्योतिष भारत की विधा है, कैसे ये कनेक्शन क्या है?
कनेक्शन ऐसे है कि ये तो वैदिक के हैं, इवन हमारे सामने कोई आके रैंडमली हम कोई आके बैठ जाए, वो कहे कि मुझे वैदिक के द्वारा बताइए, तो हम उनसे सिंपल एक, एक पूछेंगे क्वेश्चन, आप एक फिगर बताइए, वर्ड बताइए।
हम्म।
फॉर एग्जांपल उसने हमें वन नंबर बताया, तो हमें पता चल जाएगा कि ये जो है इसको अपने, इसका जो खुद का प्रोफेशन है, फाइनेंशियल है, जो फर्स्ट हाउस है एस्ट्रोलॉजी में खुद अपना होता है, अपने बारे में हम उसके जानकारी कर लेते हैं कि ये हमारा व्यक्तित्व कैसा होगा, हमारा कलर कैसा होगा, हमें किस व्यवसाय में जाएंगे तो हमारी हाइट क्या होगी, हमारा खुद का वो पहला घर होता है।
हम्म, हम्म।
तो उससे हम पहचान लेते हैं कि इसको ये प्रॉब्लम है। अगर कार्ड भी निकालेंगे तो उसके अकॉर्डिंग ही उसको कार्ड आएंगे और वो पहले वाला जो है वो हैरान हो जाता है, क्योंकि एक्चुअली ये क्या है, ये साइंस है।
जी।
इस साइंस को हम जितनी गहराई से जानेंगे, चाहे tarot कार्ड हो, न्यूमरोलॉजी हो, एस्ट्रो कार्ड हो, वास्तु हो, कुछ हो, जितनी भी इसको गहराई से जानेंगे हमें उतना ही इतना अच्छा कहते हैं ना हीरा मिला हमें, इतनी एक्यूरेट प्रेडिक्शन मिली, वो अगले वाला सामने वाला हैरान हो जाता है कि एकदम इन्होंने एक्यूरेट कैसे बता दिया पूरा। और जो हमारा tarot डेक है ये सब चीज़ों में निपुण है।
जी, जिक्र हो रहा है tarot डेक का, तो क्यों ना आप कुछ मेल ले लेते हैं और tarot कार्ड के माध्यम से उनकी समस्याओं का समाधान जान लेते हैं।
जी। जी जी।
अ, ये हमारे पास मेल आई हुई है, शीबा जी की ये मेल है।
जी।
इनका जन्म है 13 फरवरी 1988 का।
जी।
ये जानना चाहती हैं कि पीएचडी लॉ ये कर रही हैं, अ, इनकी कब तक ये, अ, शिक्षा जो है वो पूरी हो पाएगी, क्या पॉसिबल है कि पूरी हो जाए?
जी। ओके।
और दूसरा सवाल इनका है कि ये देहरादून, शिमला या, अ, आउट ऑफ इंडिया, अ, इनके लिए कौन सी जगह सूटेबल रहेगी रहने के लिए?
जी, फर्स्ट क्वेश्चन इनका लेते हैं कि इनको पीएचडी और या लॉ, पीएच, पीएचडी इनकी पूरी हो, पूरी हो जाएगी, ठीक है।
हाँ, पीएचडी लॉ हम्म, हम्म। पीएचडी जी, जी।
शिबा जी लेट्स चेक.
शिवा जी थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है आपके पीएचडी जो है उसमें अभी संभावना नहीं है पूरी होने की। अब हम चेक करते हैं उनका जो उन्होंने कौन सा देहरादून और
हम्म, हम्म। देहरादून, शिमला या फिर आउट ऑफ इंडिया, विदेश में जाना चाहती हैं तो क्या उनके लिए यहाँ पर रहना सूटेबल है या आउट ऑफ इंडिया ये इनको सूट करेगा?
ओके ओके जी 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 ठीक है जी। फर्स्ट हम देहरादून देखते हैं उनका।
हम्म।
देहरादून वो जा सकती हैं। सेकंड उनका क्या था?
आउट ऑफ इंडिया या शिमला, देहरादून और शिमला के अलावा ये आउट ऑफ इंडिया में जाना चाहती हैं कि कनाडा इनको सूट करेगा या कौन सी कंट्री इनके लिए सूटेबल है?
आउट ऑफ कंट्री। नहीं मैम, अब एट प्रेजेंट तो कार्ड नो बता रहे हैं आउट ऑफ इंडिया के लिए, ये विदेश के लिए अभी पॉसिबल नहीं है, तो इनके लिए तो अभी हम राय नहीं देंगे कि जाएं।
आउट ऑफ इंडिया के लिए। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म, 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 हम्म।
अगर जाना ही चाहती हैं तो ये इनको रेमेडी करनी चाहिए।
हम्म। रेमेडी क्या हो सकती है?
जी, इनको अपनी
रेमेडी करने के बाद इनके लिए, अ, बनेगा योग विदेश जाने का?
जी हाँ, तो यूनिवर्स क्या होता है, जब आप किसी चीज़ को चाहते हो तो उसके लिए हमें मेहनत करते हैं, तो जो हमारा सबकॉन्शियस माइंड है ना वो एक्टिव हो जाता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी।
और रेमेडी करते हैं तो हम कहते हैं ना, एक चीज़ की लालसा पाने के लिए हम काफ़ी हद तक जाते हैं, हमें ये करना ही करना है, करना ही करना है।
हम्म, हम्म।
ऐसे ही भगवान चाहता है कि अगर इसको इतनी ज़रूरत है चलो ले लो, तो यूनिवर्स वो हमें चीज़ दे देती है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
अगर ये उपाय करेंगी विदेश जाने के लिए तो हो सकता है परमात्मा इनकी इच्छा को पूरी करे।
हम्म। जी, तो उपाय ये कार्ड्स भी बता देते हैं, अ, क्या रहेगा इनके लिए रेमेडीज?
जी हाँ जी जी, अब हम उपाय देखते हैं।
जी।
Let's check. इनको शुक्र के उपाय करने चाहिए, ठीक है।
हम्म, हम्म।
इनको क्या करना चाहिए, जो आप डेली नहाती हैं, नहाने वाले पानी में थोड़ा सा दूध या दही मिक्स करके नहाइए। अगर पॉसिबल हो सके तो उसमें थोड़ा सा इत्र डालिए। इन चीज़ों से आप रेगुलर नहाइए और अपने बॉडी पे रोज़ के इत्र का प्रयोग कीजिए और डेली अफर्मेशन भगवान को दीजिए कि मुझे लग्जरी लाइफ चाहिए। शुक्र भगवान से कीजिए प्रेयर, मुझे लग्जरी लाइफ चाहिए, मुझे विदेश में जाना ही जाना है। शुक्र के मंत्रों का उच्चारण कीजिए, अपना मन को शांत रखिए, मेडिटेशन कीजिए। देखिए यूनिवर्स आपकी कैसे इच्छा पूरी करते हैं, आपकी इच्छा पूरी होगी ज़रूर।
<laughs> जी। तो शिवा जी, आपके लिए गायत्री जी ने उपाय बता दिया है। क्या उपाय है, आप मुझे लगता है कि आपने नोट डाउन ज़रूर कर लिया होगा। और यदि दर्शकों आपके जीवन में भी कोई समस्या है तो हमें कॉल कर सकते हैं। नंबर्स लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर बने हुए हैं। गायत्री जी आगे बढ़ते हैं। तनु जी की हमारे पास मेल आई हुई है। ये लिखती हैं कि इनकी जो कुंडली है, इनकी जो डेट ऑफ बर्थ है इनके पास नहीं है, लेकिन इनका सवाल है, ये जानना चाहती हैं कि संतान की प्राप्ति इनको कब तक होगी।
जी।
अ, विवाह के लिए कई वर्ष हो चुके हैं इनको, लेकिन संतान की प्राप्ति नहीं हुई है।
ओके
क्या योग बनते हैं? tarot कार्ड इनके लिए क्या बताता है?
जी।
तो देख लेते हैं तनु जी, आपके कार्ड्स सामने आ रहे हैं।
जी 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 जी। इनके देखिए संतान तो डेफिनेट होगी,
हम्म।
भले ही थोड़ी लेट हो लेकिन होगी ज़रूर।
जी।
हो सकता है साल लग जाए,
हम्म।
सिक्स मंथ लग जाए, सिक्स मंथ तो लेके वन ईयर तक आपके बेबी ज़रूर होगा। आपको एक अफर्मेशन तैयार कीजिए, सुंदर सी, खुशी खुशी, न्यू पेन लीजिए, न्यू पेपर लीजिए, ये अपनी ईस्ट वॉल पे, जो जहाँ भी आपका बेडरूम है उसकी ईस्ट वॉल पे अपनी मुस्कुराती हुई पिक लगाइए पहले तो। मतलब कि अच्छे भाव से लगानी है, मन में कोई ऐसा नहीं रखना कि पता नहीं पूरा होगा कि नहीं होगा। जैसे ही आपके मन में ये भाव आ गया कि पता नहीं पूरा होगा तो आपकी रेमेडी काम नहीं करेगी। और जो रेमेडी करेंगी ये आप शुक्ल पक्ष में करेंगी। जब शुक्ल पक्ष होगा तब आप क्या करिए, अपनी ईस्ट वाल पे अपनी मुस्कुराती हुई पिक को लगाइए, साथ में बांसुरी या मोरपंख लगा दीजिए, एक वाइट पेपर लीजिए और न्यू बॉल पेन लीजिए, उसके ऊपर पहले ओम लिखिए, फिर अपनी डेट ऑफ बर्थ लिखिए, अपना नाम लिखिए, फिर पॉजिटिव वे में अफर्मेशन डालिए कि मेरे को बेबी मिल गया है और नीचे थैंक यू गॉड कीजिए। इस अफर्मेशन को आप डेली देखिए और उसको विजुलाइज कीजिए कि जो बेबी मेरे पास आया वो कितना हेल्दी है, मैं उसके साथ खेल रही हूँ, उसके साथ एंजॉय कर रही हूँ। परमात्मा ने चाहा तो आपको जल्दी ही आपकी इच्छा पूरी हो जाएगी। और मैं भी यूनिवर्स से चाहूँगी कि जल्दी ही आपके घर में सुंदर सा बालक खेले, और ताकि आपके जो मैरिज के इतने साल हो गए आप इनसे वंचित रहे हैं, परमात्मा जल्दी आपकी गोदी में।
जी। जी। तो तनु जी, आपके लिए बहुत ही खुशखबरी है और गायत्री जी ने आपको बता दिया है कि क्या आपको उपाय करने हैं और उम्मीद है कि ज़रूर आपने नोट कर लिए होंगे।
हम्म।
आगे बढ़ते हैं गायत्री जी, हमारे पास सरिता जी की मेल आई हुई है।
जी।
इनकी डेट ऑफ बर्थ है 2 फरवरी उन्नीस सौ नवासी, 1989, और ये शुगर की बीमारी, डायबिटीज़ से पीड़ित हैं।
जी।
जानना चाहती हैं कि क्या इनको इससे निजात मिलेगी या जीवन दवाओं को खाते खाते ही बीतेगा।
जी, आइए चेक करते हैं।
जी, डेट ऑफ बर्थ मैं दोबारा बता देती हूँ, 2 फरवरी उन्नीस सौ नवासी, सरिता जी की ये मेल है हमारे पास।
जी। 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 सरिता जी, आपको शीघ्र ही शुगर से निजात मिलेगी, लेकिन आप अपने थोड़े खान पान का ध्यान रखिए, रेगुलर वॉक कीजिए और पॉजिटिव विचार रखिए। जितना आप मेडिटेशन, मेडिटेशन करेंगी, टेंशन से दूर रहेंगी, आपको ये बीमारी आपकी बहुत जल्दी दूर हो जाएगी।
जी।
देखिए दो कार्ड आए हैं आपको जल्दी शुगर होने के लिए, एक नहीं दो। परमात्मा आपकी जो शुगर है देखना आप बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी।
तो कहीं इनको कोई रेमेडी की ज़रूरत तो नहीं है, स्वतः ही ठीक हो जाएगी?
रेमेडी है ये मेडिटेशन, मेडिटेशन कीजिए। हम्म, जितनी मेडिटेशन करेंगे अपने आप को पॉजिटिव रखिए, मतलब कि अपने आप को नेगेटिव मत करिए कि पता नहीं कब ठीक होगी मेरी, कब नहीं ठीक होगी।
मेडिटेशन जी। हम्म, हम्म।
अगर आप इन्हीं उलझनों में लगोगी ना, एक बार आप कहोगे नहीं ठीक होगी तो यूनिवर्स तो आपको तुरंत देगा, लो जी नहीं ठीक होगी आपकी। आप पॉजिटिव सोचिए, जितना पॉजिटिव सोचेंगे आपकी देखना बीमारी कैसे छूमंतर होती है, आपको पता भी नहीं चलेगा।
जी, आगे बढ़ते हैं। ऋषि शर्मा जी की मेल है हमारे पास।
जी।
इनका जन्म है 14 अगस्त 1995 का।
जी।
अ, ये कर्ज के बोझ बोझ तले दबे हुए हैं।
जी।
जानना चाहते हैं कि लोन से इनको कब मुक्ति मिलेगी।
ओके, आइए let's check.
Rishi Sharma ji, Date of birth मैं दोबारा बता देती हूँ, 14 अगस्त 1995 का जन्म है इनका।
Ji. हम्म। ओके। ऋषि शर्मा जी, जो आपकी धन की स्थिति है उसका आप स्ट्रेस लेके बैठे हुए हो, थोड़ा स्ट्रेस को कम कीजिए। जो आप डेली आप चाहते हो कि मेरी इनकम में हो, तो आप डेली शिव जी के मंदिर जाइए, उन पे जल चढ़ाइए और उनसे प्रार्थना कीजिए कि जरा जो मेरा लोन है वो शीघ्र उतर जाए, और भगवान ने चाहा तो आपका लोन शीघ्र उतर जाएगा। देखिए क्या प्यारा कार्ड आया है। गॉड ब्लेस you, परमात्मा आपके भंडार भरे रखे, जो भी आपकी समस्या है लोन की शीघ्र ठीक हो जाए।
जी, तो दर्शकों यहाँ पर गायत्री जी लगातार हमारी हर समस्या का समाधान दे रही हैं।
हाँ जी।
हम आपसे कहना चाहेंगे कि यदि आपके जीवन में भी शारीरिक, मानसिक, आर्थिक कोई भी समस्या है तो हमें कॉल कर सकते हैं। नंबर्स लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर बने हुए हैं। गायत्री जी, बहुत सारे हमारे पास मेल हैं, उनको हम ज़रूर लेंगे आगे, लेकिन कुछ सवाल हैं मेरे मन में जिनका समाधान आपसे फिर से जानना चाहूँगी कि कुछ चर्चाएँ हम कर रहे थे tarot कार्ड के बारे में।
जी। जी जी जी। हाँ हाँ। हाँ जी जी।
जैसे कि अभी आपने प्रिडिक्शन किए हैं कुछ लोगों के, मैं जानना चाहूँगी ये प्रिडिक्शन कितने समय तक होते हैं? जैसे वैदिक ज्योतिष होता है उसमें लंबे समय तक बता देते हैं कि आपका साल ऐसा रहेगा, अगला साल ऐसा रहेगा। क्या tarot कार्ड भी आ, कुछ ड्यूरेशन रखते हैं कि एक साल होगा, दो साल होगा, इस तरह से?
जी, tarot कार्ड में ये होता है कि आपको काफ़ी हद तक साल दो साल तक पता चलता है, लेकिन आपको होती है कि तीन महीने में, आने वाले हफ्तों में, मंथ में उसका रिजल्ट आ ही जाता है, तो ज़्यादा दूर जाना ही नहीं पड़ता।
हम्म। जी। हम्म हम्म। जी, यानी अगर हम tarot कार्ड से देखें तो हमें आसान हो जाता है रास्ता, जो सामने वाला समय आने वाला है उसके लिए हो जाता है।
जी, सामने वाला देखते हैं, क्योंकि एस्ट्रोलॉजी में क्या होता है कि आपको नाम चाहिए, डेट ऑफ बर्थ चाहिए, उसका बर्थ समय चाहिए, तीनों चीज़ें चाहिए, डेट ऑफ बर्थ, नाम और समय।
जी। हम्म।
अगर किसी के पास नहीं है तो वो बेचारा क्या उसको अपना भविष्यफल जानने का अधिकार नहीं है? तो tarot डेक है ना हमारा, ये आपको पूरी आपकी जितनी भी लाइफ में समस्या है, चाहे जॉब की, बेबी की, विदेश जाने की, या डेली टू डेली रूटीन में जो भी आती है, तो ये आपकी ये पूरी करता है।
जी, कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जिनको ये जिज्ञासा होती है कि हमारे लिए कौन सी लाइन ठीक रहेगी, किस तरह से उनको भविष्य की जो दिशा निर्देश हैं वो उनको प्राप्त हो सकें।
जी।
ये जो पेरेंट्स होते हैं वो भी चिंतित होते हैं और बच्चे तो होते ही हैं कि आने वाला फ्यूचर कैसा रहेगा।
जी। जी जी। जी।
क्या tarot कार्ड ये भी बताते हैं और किस तरह से समझ लीजिए कि अगर उन्होंने कोई फील्ड चुन ली तो कितने समय तक उनको जानकारी रहेगी, फिर आगे आने वाला समय क्या उनको दोबारा कार्ड्स चेक कराने होंगे?
जी।
जी, अगर आप अपना प्रोफेशनल tarot कार्ड के द्वारा चेक करते हैं कि हमें फॉर एग्जांपल साइंस में जाना है या कॉमर्स में जाना है, अकाउंट्स में जाना है, किसमें जाना है, अगर आप चेक करके उसमें एडमिशन लेते हैं तो आपको आगे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आप पहले आप एडमिशन ले लेते हैं, उसके बाद आके आप प्रेडिक्शन चाहे एस्ट्रो से करवाते हैं या tarot से करवाते हैं कि मुझे प्रॉब्लम आ रही है, अब क्या करें क्या ना करें, तो उसमें आपका देखो टाइम भी ख़राब होता है, समय भी ख़राब होता है। तो मैं तो यही चाहूँगी कि जब भी आप थोड़े पज़ल हो कि मैं अब क्या करूँ, मुझे इसमें फ्यूचर बनाना ही नहीं है, लेकिन पेरेंट्स कह रहे हैं कि आप इसमें फ्यूचर बनाओ, तो आप tarot डेक का सहारा ले सकते हैं कि मैं इस लाइन में, मेडिकल की लाइन में जाना चाहूँ या नहीं, या साइंस में, या फिर अकाउंट्स में, या सीए बनना चाहते हैं, या जॉब चेंज करना चाहते हैं, उसके लिए tarot डेक सबसे बेस्ट हमारा ये टूल है।
जी, क्योंकि कार्ड्स बहुत सारे हैं और लोगों की जो एनर्जीज़ होती हैं, जब आप शफल करती हैं तो सारी एनर्जीज़ बदलती हैं।
हम्म।
क्या इन कार्ड्स को भी आप चार्ज करते हैं किसी तरह से?
जी, ऑफ कोर्स इनको चार्ज करते हैं, इनको हम अपना फैमिली मेम्बर बना के रखते हैं।
जी।
जैसे आप अपने बच्चों को प्यार करते हैं ना, हम इनको वैसे प्यार करते हैं।
हम्म, हम्म। जी।
इनको हम सन में रखते हैं, धूप में लगवाते हैं, चंद्रमा की रोशनी में रखते हैं, इनकी पूजा करते हैं, हम प्रेयर करते हैं, इनके साथ बॉन्डिंग बनाते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
जब मेडिटेशन करते हैं तो इनको साथ लेके करते हैं, ताकि इनके साथ, इनको साथ जितनी हमारी अटैचमेंट होगी, इनके अंदर कई बार नेगेटिविटी आ जाती है।
हम्म।
जब कोई क्लाइंट कोई होता है जिसके अंदर नेगेटिविटी ज़्यादा है, वो आ जाती है, तो हम उसको रिमूव भी करते हैं। जैसे समर से कर लिया, धूप अगरबत्ती से कर लिया, अगर रेकी है तो आपने चकोरे वगैरह बनाया, उससे आपने इसको प्योरीफाई किया। इसीलिए इसको, इनको मेडिटेशन करना बहुत ज़रूरी है। इनको आप मानोगे नहीं, हम सुलाते भी हैं,
अच्छा।
हम इनको सुलाते भी हैं और इनको उठाते भी।
हम्म, हम्म।
आपने अभी स्टार्टिंग में नोट नहीं किया, मैंने इनको नॉक नॉक करके उठाया। आप स्टार्टिंग में देखो तो मैंने इनको नॉक किया कि मैं आपसे बात करना चाहती हूँ, तो अपने परमात्मा को मैंने याद किया इनको मन ही मन, और मैंने इनको नॉक किया कि अभी मुझे आपकी हेल्प चाहिए, अभी मैं आपसे बात करना चाहती हूँ, तो उसी समय हाजिर हो जाते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी, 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 जी। हम्म।
उसके बाद हम इनको रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं, ताकि जैसे हम रेस्ट करते हैं तो ये भी रेस्ट करते हैं, फिर इनको चार्ज करते हैं, तो ये हमारा पूरा, पूरा साथ देते हैं ये लाइफ में।
जी, और कुछ अ, जो चित्र इनमें अ, बने होते हैं, क्या इंगित करते हैं, किस-किस तरह के चित्र होते हैं, कैसे आप उसको रीड करते हैं?
देखिए जैसे ये है चित्र, ठीक है, ये चित्र है फॉर एग्जांपल, ये देखिए ये चित्र है, ये दिख-, ये क्या है, कप्स हैं।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म।
कप्स हमारे इमोशन को दिखाते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
फैमिली है, फैमिली एंजॉय कर रही है, अपने बच्चों के साथ खेल रही है।
हम्म, हम्म।
अगर हमारे पास क्वेश्चन आता है कि हमें विदेश यात्रा जाना होगा कि नहीं होना, फॉरेन में हम अगर यात्रा करने जा रहे हैं, हमारा सपना पूरा होगा कि नहीं होगा, तो ऑफ कोर्स यस होगा, क्योंकि क्या कहते हैं, फैमिली है, एंजॉय कर रहे हैं, इमोशनल है, एक नंबर का कार्ड है, टेन है, टेन वन नंबर सूर्य का होता है, तो वैष्णव आपको, आप जाएंगे बिना निसंकोच जाएंगे, आपको कोई रोक ही नहीं सकता।
सही।
ठीक है। अब सेकंड कार्ड आपको एक और दिखाती हूँ एग्जांपल।
हम्म, हम्म।
जैसे ये हमारा क्वीन ऑफ वॉन्ड्स है, ये निकल आता है तो हम ठीक है उसको सब कुछ मिलेगा, लेकिन हम उसको कहते हैं आपकी नज़र लगी हुई है। ये देखिए बिल्ली बनी हुई है ना, तो ये आपको नज़र लगी हुई है, इसीलिए आपके काम रुक रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
आप जैसे ही नज़र के उपाय करेंगे तो आपके हर कामों में समस्या हो जाएगी। ये हमारे जो कार्ड है ना, ये हमें बहुत इंडिकेशन देते हैं, जो कैरियर, बिजनेस, किसी भी स्टडी, हर चीज़ में देते हैं। बस इनको थोड़ी टेक्निक आनी चाहिए कि पढ़ते कैसे हैं। और ये जो देते हैं एक्यूरेट देते हैं रिजल्ट, ये मतलब कि गलत नहीं देते ये, इसीलिए लोग इनको आजकल बहुत पसंद करते हैं।
जी। तो दर्शकों, ये समय है जो हम tarot कार्ड के माध्यम से गायत्री जी से समझ पा रहे हैं कि tarot कार्ड कैसे हमारे जीवन को आसान बना सकता है। यदि हमारे जीवन में कोई भी समस्या है, आपको लगता है आपको पारिवारिक कोई समस्या है या बच्चों को लेकर कोई समस्या, स्टडी की कोई समस्या है, तो हर समस्या का समाधान इस मंच के माध्यम से हम आपको देते हैं। आप हमें कॉल कर सकते हैं, नंबर्स लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर बने हुए हैं। आगे बढ़ते हैं गायत्री जी, हमारे पास एक मेल आ चुकी है। अ, ये है मीना सिंह जी की मेल है हमारे पास।
जी
इनका जो जन्म है वो 24 मई 1996 का है और मीना सिंह जी थोड़ा सा अपने हस्बैंड के साथ रिलेशन को लेकर परेशान है।
जी।
लिख रही हैं कि एक्स्ट्रा मैरिटल रिलेशन है इनके, तो क्या इनके जीवन में कभी ये होगा कि इनके पति का झुकाव इनकी ओर हो और पूरी तरह से फैमिली आसान आसानी से चले?
ओके, आइए आइए लेट्स चेक कर चेक करते हैं क्या है।
जी जान लेते हैं मीना जी के कार्ड्स क्या कह रहे हैं।
मीना जी, जो आपकी फैमिली जो रिलेशन में उथल पुथल हुई हुई है वो आने वाले समय में बिल्कुल ठीक हो जाएगी।
हम्म, हम्म।
जो आपका जो लव वंस है, स्पाउस है, उससे जो आपकी अनबन बन रही है उससे आप निश्चिंत रहिए। कुछ टाइम के लिए ग्रह आए हुए हैं, नक्षत्र आए हुए हैं जो आपको उनको मिसगाइड कर रहे हैं, तो लेकिन आप देखोगे तो धीरे धीरे आपकी समस्या ठीक हो जाएगी। निश्चिंत रहिए, आपके हस्बैंड आपके ही हैं।
चलिए, मीना जी को आपने अच्छी सूचना दे दी है। आगे बढ़ते हैं, पुष्पा जी की मेल है हमारे पास।
जी
ये लिखती हैं कि डिटेल नहीं है इनके पास, कुंडली इनके समय में नहीं बनती थी इनके घर में।
जी ओके,
लिख रही हैं कि हमारी सास बहू में आपस में अनबन रहती है, क्या रिश्ते कभी अच्छे होंगे और हमारा परिवार शांतिपूर्ण वातावरण में रहेगा?
ठीक है, ओके जी, आइए चेक करते हैं।
जी देख लेते हैं पुष्पा जी आपके कार्ड्स क्या कह रहे हैं।
जी पुष्पा जी, क्या है कि आपने बिना बात का स्ट्रेस लिया हुआ है। आपकी लाइफ में ऐसी कोई इतनी प्रॉब्लम नहीं है जितना आप सोचती हैं कि मेरे सास, मेरी मदर इन लॉ से आपकी बन नहीं रही है।
आप अपने मदर इन लॉ से प्यार कीजिए, उससे जैसे अपनी मदर से करती हैं आप उनसे रिलेशन बना के रखिए। देखिए कितने प्यारे कार्ड आए हैं आपके रिलेशन के बारे में। आप उनसे अच्छी तरह रखिए ना, जैसे आप मदर से करते हैं उनसे। मतलब पैसे की, ये पैसे का कार्ड है, आप पैसे के बारे में मत सोचिए कि वो मुझे कुछ धन देगी कि नहीं देंगी, जायदाद देंगी, प्रॉपर्टी देंगी नहीं देंगी। बिना बात से झगड़ा मत कीजिए। आपके झगड़े का कारण जो है मनी है और थोड़ी सी ईर्ष्या है, आप उसको कम कीजिए। जो बड़े होते हैं वो बड़े ही होते हैं, वो कभी बुरा नहीं चाहते अपने बच्चों का, चाहे बहू हो चाहे बेटी हो कुछ हो। अपने मेडिटेशन कीजिए, थोड़े मन से विचार हटा दीजिए, आपके झगड़े तुरंत समाप्त होंगे। निश्चिंत रहिए, आपके झगड़े कोई कोई इतनी वो लंबी उम्र नहीं है, जल्दी ख़त्म हो जाएंगे।
जी तो चलिए पुष्पा जी की समस्या का समाधान हो गया।
ठीक है जी।
गायत्री जी, एक मेल और है हमारे पास जो सास बहू के रिश्ते को लेकर ही है।
जी जी हम्म हम्म
कमला जी का ये सवाल है हमारे पास।
जी हम्म हम्म हम्म
इनका भी यही, इनकी भी यही समस्या है कि इनके यहाँ सास बहू की नहीं बनती। इनकी जो जन्मतिथि है वो है 18 अप्रैल 1999।
ओके,
क्या ये रिश्ते कभी ठीक हो पाएंगे?
डेफिनेट ठीक हो पाएंगे
जी
जी। आपके ऊपर तो परमात्मा का पूरा आशीर्वाद है, डेफिनेट ठीक होंगे, आप निश्चिंत रहिए। थोड़ा सा पेशेंस रखिए, मैं तो यही कहूँगी, जो पेशेंस रखेंगे, पेशेंस रखने में ही भलाई है। आप रिश्तों को ज़्यादा उछालिए मत, पेशेंस रखिए, भगवान का आशीर्वाद आपके ऊपर है।
चलिए, इनकी भी समस्या का समाधान हो गया है।
जी जी
और जैसे जैसे अ, मुझे लगता है कि रिश्ते होते हैं उनको संभाल कर रखना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि बड़ी किस्मत से रिश्ते मिलते हैं जीवन में।
संभालना चाहिए, हाँ जी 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 ये मिलते हैं।
आगे बढ़ते हैं, संगीता जी की ये मेल है, लिखती हैं कि ये घर लेना चाहती हैं लेकिन इन्होंने अपना डिटेल नहीं भेजा है, क्या ये घर ले पाएंगी?
ओके जी, आइए चेक करते हैं। अभी तो देखो फ़िलहाल तो मुश्किल है, टाइम लगेगा क्योंकि आपको नज़र लगी हुई है। तो आप थोड़ा सा अपने घर के जिस घर में रहते हैं उस घर में थोड़ा सा डेली कपूर प्लस लौंग जलाइए, हो सके तो ट्यूसडे और सैटरडे जलाते ही रहिए। आगे आने वाले समय में आपका घर बनेगा। घर बनाने के लिए मैं आपको रेमेडी देती हूँ। आप मार्केट से एक छोटा सा घर लकड़ी का लेके आइए, अगर नहीं मिलता तो किसी जो छोटी बच्ची होती है आठ सात आठ साल की, उससे ड्रा कीजिए। जैसा आप चाहती हैं घर उसे ड्रा कीजिए, उसको आप भगवान मंदिर के आगे में रख दीजिए, भगवान के आगे रखिए और उनसे कहिए कि जिस भी गॉड को मानते हैं, भगवान को मानते हैं, उनसे कहिए कि मुझे ये घर पर आपकी कृपा से मिलना चाहिए या मिल गया है। तो परमात्मा देखना धीरे धीरे आपकी इच्छा को पूरा करेंगे। और थोड़ा सा नज़र के उपाय ज़रूर कीजिए, क्योंकि हो सकता है आपको जो नज़र लगी है उसी कारण जो घर है उसमें अड़चन आ रही है।
ठीक है जी।
चलिए, संगीता जी के लिए आपने उपाय बता दिया है और अब आगे बढ़ते हैं।
हाँ जी जी।
अ, सुनीत जी की ये मेल है हमारे पास, 27 नवंबर 1978 का इनका जन्म है।
ओके।
अ, लिख रही हैं कि विवाह इनका वैवाहिक जीवन ठीक नहीं है, क्या इनके जीवन में कभी सरलता सुगमता आएगी और सुखी वैवाहिक जीवन जी पाएंगे ये?
ओके जी।
जी, सुनीत का ये मेल है, 27 नवंबर 1978 का जन्म है इनका।
ओके जी, ओके।
देख लेते हैं सुनीत जी।
सुमित जी, आपके वैवाहिक जीवन में सचमुच झगड़ा और कह रहे हैं कलह क्लेश मचा हुआ है, कोई प्रॉब्लम ऐसा ऐसा तो दिख रहे हैं, कार्ड बता रहे हैं, लेकिन थोड़ा आप क्या कीजिए, जो आपकी मनी है उसको थोड़ा दान दीजिए, क्योंकि जो पैसे को आप थोड़ा दान देंगे करेंगे ना तो घर में समस्या थोड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। कलह का कारण ये भी होता है, कई बार ग्रह क्या होते हैं कि हम जो कहते हैं, हम कहते हैं हम बस हमारे पास धन दौलत ऐश सब आता रहे, हम उसको देना नहीं चाहते किसी को। थोड़ा बहुत आप दान के उपाय कीजिए, नज़र के उपाय कीजिए, तो आपके जो घर की समस्या है, जो फैमिली में चल रही है, फैमिली में जो भी है, आपकी शादी की इन्होंने बोली थी जी हाँ, विवाह में समस्या थी, हाँ वो डेफिनेट ठीक हो जाएंगी, निश्चिंत रहिए।
जी, विवाह को हाँ, समस्याएं हैं वैवाहिक जीवन को लेकर। जी।
अपनी पत्नी को पर्स दीजिए ना, पैसा खर्च कीजिए थोड़ा सा, उसको सुंदर सा फ्राइडे वाले दिन पर्स लेके आइए, उनको सुंदर सा पर्स दीजिए, तो धीरे धीरे कभी हो सके शाम को कभी फूल ले आइए, उनको बताइए मत, कुछ छोटी छोटी आइटमें दीजिए आप, तो देखना आपका फैमिली लाइफ भी ठीक हो जाएगी। आगे जो आपके और भी कोई क्वेश्चन होगा उसके लिए भी आंसर तो फिर यस ही होगा।
जी, यानी लक्ष्मी का सम्मान करेंगे तो वैवाहिक जीवन अपने आप अच्छा चलेगा।
ठीक है जी। जी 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 जी।
तो दर्शकों, यहाँ पर गायत्री जी ने बहुत छोटे-छोटे उपायों से आपके जीवन की बड़ी-बड़ी समस्याओं का समाधान बताया है। हम आपसे कहना चाहेंगे कि यदि आपके जीवन में भी कोई समस्या है तो tarot कार्ड के माध्यम से आप उसका समाधान जान सकते हैं। गायत्री जी, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद करना चाहेंगे कि इतने छोटे-छोटे उपायों से आपने जीवन की बड़ी-बड़ी समस्याओं का समाधान यहाँ पर दिया है और सभी दर्शकों की तरफ से आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
नमस्कार।